भारत माता की भारत माता की भारत माता की असम के लोकप्रिय मुख्यमंत्री स्री सर्वानन सोनवाल जी केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी स्री रामेश्वर तेली जी असम सरकार में मंत्री डॉक्टर हैमंता विश्वा सर्मा जी भाय अतुल बोरा जी स्री केशव महंत जी स्री संजय किशन जी स्री जोगन महं जी हाउस्पेड के चेर्मेन स्री रजिंत कुमार दास जी अन्य सभी सांसद गर्ण विधायक गर्ण और असम के मेरे प्यारे भाई और बहनों यह जरा माइक ठीक करिए भाई बीच में आवाज आ रही है मोई अख्वाम बाथिग इंगराजी नब बर्खा अरू भुगाली बिहूर अंत्रीक्स हुवेच साथ जोने से अही बालोगिया दिन्बुर होकेलूरे बाबे हक अरू हमरी धीरे पुर्ना होक साथियों असम के लोगों का यह अशिरवाद आपकी आत्मियता मेरे लिए बहुत बड़ा सौभाग्या है आपका यह प्रेम इसने है मुझे बार बार आसाम ले आता है बीते वर्षों में अनेको बार मुझे असम के अलग-अलग हिस्सों में आने का असम के भाई बहनों से बाच्चित करने और विकास के कामा से जूड़ने का आउसर मिला है पिछले वर्ष मैं कोकरा जार में इत्यासिक बोडो समझोते के बाद जो उत्सव हुआ उसमें शामिल हुआ था अब इस बार असम के मूल निवासियों के स्वाभिमान और सुरक्सा से जुड़े इतने बड़े आयोजन में मैं आपकी खुशियों में शामिल होने आया हूँ आज असम के हमारी सरकार ने आपके जीवन की बहुत बड़ी चिंता दूर करने का काम किया है एक लाग से जादा मुल निवासि परिवारों को भूमे के स्वामित्व का अधिकार मिलने से आपके जीवन की एक बहुत बड़ी चिंता अब दूर हो गई है भाई और भनो आज के दिन स्वाभिमान स्वाधिन्ता और सुरक्षा के तीनेयों प्रतीकों का भी एक प्रकार से समागम हो रहा है पहला आज असम की मिट्टी से प्यार करने वाले मुल निवाशियों के अपनी जमिन से जुडाव को कानूनी सवरक्षन दिया गया दूसरा ये काम अईतिहांचिक सिवसागर में जेरेंगा पठार की धर्ती पर हो रहा है ये भूमी असम के भविश्य के लिए सर्वोच्य त्याग करने वाली महासती जॉय मुत्मती की बलिदान भूमी है मैं उनके अदम में साहस को और इस भूमी को आधर पुर्वग नवन करता हूँ सिवसागर के इसी महत्व को देखते हुए इसे देश की सबसे पांच सबसे आइकोनिक आर्कियोलोजिकल साइड्स में सामिल करने के लिए सरकार जरूरी कदम उठा रही है भाईव और बहनों आज ही देश हम सब के प्रियव हम सब के स्रधे नेताजी सुभाज चंद्रबोश की 125 वी जन्म जैंती मना रहा है देश ने अब तय किया है इस दिन की पहचान अब पराक्रम दिवस के रूप में होगी मा भारती के स्वाभिमान और स्वतंत्रता के लिए नेताजी का स्मरन आज भी हमें प्रेरणा देता है आज पराक्रम दिवस पर पूरे देश में अनेक कारक्रम भी शुरू हो रहे हैं इसलिए एक तरह से आज का दिन उम्हीदों के पुरा होने के साथ ही हमारे राष्ट्रिय संकल्पों की सिद्धी के लिए प्रेन्या लेने का भी आउसर है साथियों हम सभी एक ऐसी संस्क्रिती के द्वजवाहक है जहां हमारी धर्ती हमारी जमीन सिरफ गास, मिट्टी, पत्थर के रूप में नहीं देखी जाती धर्ती हमारे लिए माता का रूप है असम की महान संतान भारत रत्न भुपेन हजारी का ने कहा था ओमुर्धरित्री आई ओमुर्धरित्री आई चोरो नोटे डीबा थाई खोत्यो कोर निस्तार नाई माटी बीने ओहो हाई याने है धर्ती माता मुझे अपने चर्णों में जगह दीजिए आपके बिना खेती करने वाला क्या करेगा मिट्टी के बिना वो असाय होगा साथियों ये दूखद है कि आज हादी के इतने वर्षों बाद भी असम्में लाखों ऐसे परिवार रहे जिने किसी न किसी वज़े से अपनी जमीन पर कानूनी अधिकार नहीं मिल पाया इस वज़े से विशेश तोर पर आदिवासिक शेत्रों की एक बहुत बड़ी आबादी भुमी हिन रह गई उनकी आजिविका पर लगातार संकट बना रहा असम में जब हमारी सरकार बनी तो उस समय भी यहां करीब करीब छे लाख मुल निवासी परिवार ऐसे थे जिनके पास जमीन के कानूनी कागज नहीं थे पहले की सरकारों में आपकी ये चिन्ता उनकी प्रात्विक्ता में ही नहीं थी लेकिन सर्वानन सोनोवाल जी उनके नेत्रुत में यहां की सरकार ने आपकी इस चिन्ता को दूर करने के लिए गंभीरता के साथ काम किया आज असम के मूल निवासियों की भाषा और संस्कृति की समरक्षन के साथ साथ भूमी से जुड़े उनके अधिकारों को सुरक्षित करने पर भी विशेश जोड़ दिया जा रहा है 2019 में जो नई लेंड पॉलिसी बनाई गई है वो यहां की सरकार की प्रतिवद्धता को दिखाता है इनी प्रयासों का प्रणाम है कि बीते सालों में सवाद दो लाग से जादा मुल निवासि परिवारों को भूमी के पट्टे सोंपे जा चुके है अब इसमें एक लाग से जादा परिवार और जुड़ जाएंगे लक्ष ये है कि असम के ऐसे हर परिवार को जमीन पर कानूनी हक जल्द से जल्द मिल सके बाई यो और बहनो जमीन का पट्टा मिलने से मुल निवासियों की लंबी मांग तो पुरी हुई है इससे लाखों लोगों का जीवन सर बहतर होने का रास्ता भी बना है अब इनको केंद्र और राज्य सरकार की दूसरी अनेक योजनाओं का लाब मिलना भी सुनिस्चित हुआ है जिन से हमारी ये साथी बन्चित थे अब ये साथी भी असम के उन लाखों किसान परिवारों में सामिल हो जाएंगे जिनको पिएम किसान सम्मान निदी के तहट हजारों रुपियों की मदद सीधी बैंक खाते में बेजी जा रही है अब इनको भी किसान क्रेडिट कार्ड फसल भिमा योजना और किसानों के लिए लागू दूसरी योजनाओं का लाब मिल सकेगा इतना ही नहीं वो अपने व्यापार कारोबार के लिए इस जमीन पर बैंकों से रण आसानी से ले पाएंगे भाई और बहनों असम की लगबक सत्तर छोटी बड़ी जनजातियों को सामाजिक समरक्षन देते हुए उनका तेज विकास हमारी सरकार की प्रतिवद्दता रही है अटल जी की सरकार हो या फिर बीते कुछ सानों से केंद्र और राज्य में एंडिये की सरकार असम की संस्कृति स्वाबिमान और सुरक्षा हमारी प्रत्विकता रही है असम्या भाषा और साहित्य को प्रत्षान देने के लिए भी अनेक कदम उठाए गए है इसी तरह हर समुदाय के महान व्यक्तित्वों को सम्मान देने का काम बीते सालों में असम की धर्ति पर हुआ है श्रिमन संकर देव जी का दर्शन उनकी सिख्षा असम के साथ साथ संपुन देश पूरी मानवता के लिए बहुत अनमोल संपत्ति है ऐसी दरोहर को बचाने और उसका प्रचार प्रसार करने के लिए कोशिज हो यह हर सरकार की जिम्मेदारी होनी चाहिए थी लेकिन बाटाद्रवा सत्र सहीत दूसरे सत्रों के साथ क्या बरताव किया गया यह असम के लोगों से छिपा नहीं है बीतेज साड़े चार सालों में असम सरकार ने आस्ता और अध्यात्म के इंसानों को भव्य बनाने के लिए कला से जुड़ी अइतिहासिक वस्तिवों को संजोने के लिए अनेक प्रयास किये है इसी तरह असम और भारत के गवरों काजी रंगा नेशनल पार्क को भी अती क्रमन से मुक्त करने और पार्क को और बहतर बनाने के लिए भी तेजी से कदम उठाए जा रहे है बाई और बहनों आत्म निर्भर भारत के लिए नौर्थ इसका तेज विकास असम का तेज विकास बहुत ही आवश्चक है आत्म अंदिर्भर असम का रास्ता असम के लोगों के आत्म विश्वात से होकर गुजरता है और आत्म विश्वात तभी बढ़ता है जब घर परिवार में भी सुविदाएं मिलती है और राज्ये के अंदर इनफास्त्रक्चर भी सुधरता है बीते सालों में इन दोनों मोर्चों पर असम में अभुत्पुर्व काम किया गया है असम में लगभग पौने दो करोड गरीबों के जनधन बैंक खाते खोले गए इनी खातों के कारण करोणा के समय में भी असम की हजारों बहनों और लाखों किसानों के बैंक खाते में सीधी मदद भेजना संभव हो पाया है आज असम की लगभग चालीस प्रतिशद आबादी आयुश्मान भारत की लाबारती है जिसमें से लगभग देड़ लाख साथियों को मुप्त इलाज भी मिल चुका है बीते छे साल में असम में टॉयलेस की कवरेट 38 परसंट 38 प्रतिशद से बढ़कर सत प्रतिशद हो चुकी है पांच साल पहले तक असम के 50 प्रतिशद से भी कम घरों तक बिजली पहुँची थी जो अब लगभग 100 प्रतिशद तक पहुँच चुकी है जल जीवन मीशन के तहट बीते डेड़ साल में असम में डाई लाज से ज़ादा घरों में पानी का कनेक्शन दिया है केंद्रो और राज्य सरकार का डबल इंजेन तीन चार वर्सों में असम के हर घर तक पाईप से जल पहुचाने के लिए काम कर रहा है बाई और बहनों ये जितनी भी सुविदाएं हैं इनका लाब सबसे ज़ादा हमारी बहनों बेटियों को ही होता है असम की बहनों बेटियों को बहुत बड़ा लाब उज्वला योजना से भी हुआ है आज असम की करीब 35 लाग गरीब बहनों की रसोई में उज्वला का गैस कनेक्शन है इसमें भी लगबग 4 लाग परिवार SC और ST वर्ग के हैं 2014 में जब हमारी सरकार केंदर में बनी तब असम में LPG कवरेज सिर्फ 40 प्रतिशद 40 प्रसंटी थी अब उज्वला की वज़र से असम में LPG कवरेज बढ़कर करीब करीब 99 प्रतिशद हो गया है असम के दूर दराज वाले इलाकों में गैस पहुंचने में दिक्कत न हो इसके लिए सरकार ने डिस्ट्यूबिटर्स की संख्या को भी काफी बढ़ाया है 2014 में असम में 330 LPG गैस डिस्ट्यूबिटर थे अब आज इनकी संख्या 575 से भी जादा हो गई है हमने देखा है कि कैसे उजवला ने कोरोना के समय में भी लोगों की मदद की है इस दोरान असम में 50 लाग से जादा मुप्त गैस सिलिंडर उजवला के लाभार्थों को दिये गए है यानि उजवला योजना से असम की बहनों का जीवन भी आसान हुआ है और इसके लिए जो सेंकड़ों नए डिस्टिबिशन सेंटर बने हैं उससे अनेक युवाओं को रोजगार भी मिल रहा है साथियों सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास इस मंत्र पर चल रही है हमारी सरकार असम के हर हिस्से में हर वर्ग को तेजी से विकास का लाब पहुंचाने में जुटी है पहले की नीतियों के कारण चाय जनजाती की क्या स्थिती हो गई थी ये मुझसे ज़्यादा आप लोग जानते हैं अब चाय जनजाती को गर और सवचाले जैसी मुल सुभिदाओं से जोड़ा जा रहा है चाय जनजाती के नेक परिवारों को भी जमीन का कानूनी अधिकार मिला है चाय जनजाती के बच्चों की सिख्षा, स्वास्त और रोजगार की सुभिदाओं पर ध्यान दिया जा रहा है पहली बार उनको बैंक की सुभिदाओं से जोड़ा गया है अब इन परिवारों को भी सरकार की अलग-अलग योजनाओं का लाब सीधे बैंक खाते में मिल पा रहा है स्रमिक नेता संतोष टोपनो सहीत चाय जनजाती के दूसरे बड़े नेताओं की प्रतिमाएं स्थापित करके राज्य सरकार ने चाय राजनिती के योगदान को सम्मान दिया है चाय जनजाती के सम्मान दिया है साथियों असम के हर खेत्र की हर जनजाती को समात देकर चलने की इसी निती से आज असम शांती और प्रगती के मार्क पर चल पड़ा है आज त्यहां सिक बोडो समझोते से अब असम का एक बहुत बड़ा हिश्सा शांती और विकास के मार्क पर लौट आया है समझोते के बाद हाल में बोडो लेंड टेरिटोरियल काउंसिल के पहले चुनाव हुई है प्रतिनिती चुने गए मुझे विश्वास है कि अब बोडो टेरिटोरियल काउंसिल विकास और विश्वास के नए प्रतिमान सापित करेगी भाईयों और बहनों आज हमारी सरकार असम की जरुतों की पहचान करके हर जरुरी प्रोजेक्ट पर तेजी से काम कर रही है बीते छे सालों से असम सहीत पूरे नौर्थिस की कनेक्टिविटी और दूसरे इंफा सक्तर का भुत्पुर विश्तार भी हो रहा है आधुनिक भी हो रहा है आज असम और नौर्थिस्ट भारत की एक इस पॉलिसी पूर्वी एशियाई देशों के साथ हमारा कनेक्ट बढा रही है बहतर इंफा सेक्टर के कारण ही असम आत्म निर्भर भारत के एक महत्वपुर्ण सेक्टर के रुप में विश्सित हो रहा है बीते सालों में असम के गावों में करीब ग्यारा हजार किलोमिटर सडके बनाई गई है डॉक्टर भूपेन हजारिका सेतु हो बोगी बिल ब्रीज हो साराय घाट ब्रीज हो ऐसे अनेक ब्रीज जो बन चुके हैं या बन रहे हैं इन से असम की कनेक्टिविटी शसक्त हुई है अम नौर्थीस और असम की लोगों को आने जाने के लिए लंबे मार से और जीवन को खत्रे में डालने की मजबूरी से मुक्ति मिल रही है इसके अलावा जलमारगों से बंगलादेश, नेपाल, भुटान और म्यानमार के साथ कनेक्टिविटी पर भी फोकस किया जा रहा है साथियों असम में जैसे जैसे रेल और एर कनेक्टिविटी का दायरा बढ़ रहा है लोजिस्टिक से जुड़ी सुविदाय बहतर हो रही है वैसे वैसे हाँ उद्योग और रोजगार की नई संभावनाय बन रही है लोकप्रिय गोपिनार्द बॉर्डोलोई इंटरनेशनल एरपोर्ट में आधुनीक टर्मिनल और कस्टम क्लिरंस सेंटर का निर्माण हो कोकरा जार में रूपसी एरपोर्ट का आधुनीक करण हो बौंगई गाउं में मल्टी मोडल लोजिस्टिक हफ का निर्माण हो पुद्योगी की विकास को नयाब बल मिलने वाला है भाई और भेनो आज जब देश गैस बेच एकोनामी के दरब तेजी से आगे बढ़ रहा है तो असम भी इस अभियान का एक एहम साजिदार है असम में तेल और गैस से जुड़े इंफा सक्तर पर बीते वर्षों में चालीस हदार करोड रुपीय से अधिक का निवेश किया गया है गुवहाटी बरोनी गैस पाइपलाइन से नौर्थ इस और पुर्वी भारत की गैस कनेक्टिविटी मजबूत होने वाली है और असम में रोजगार के नए आउसर बनने वाले है नौमाली गण रिफाइनरी का विस्तारी करान करने के साथ साथ वहाँ आब बायो रिफाइनरी के सुभीद अभी जोड़ी गई है इससे तेल और गेस के साथ साथ असम इथेनौल जैसा बायो फ्यूल बनाने वाला देश का मुख्य राज्य बनने वाला है भाई और बैनों असम जब स्वास्त और स्विक्षा के हप के रुप में भी विख्षित हो रहा है एमस और इंडियन अग्रिकल्चर रिशन इंस्टिटूट जैसे संस्थान बनने से असम के युवाओं को आदूनिक शिक्षा के नए अवसर मिलने वाले जिस तरह से असम ने कुरोना माहमारी को हैंडल किया है वो भी प्रसंस नहीं है मैं असम की जनता के साथ ही सोनोवाल जी हैमनता जी और उनकी टीम को विशेश रुप से बढ़ाई देता हूँ मुझे विश्वास है कि असम अब टीका करण के अभ्यान को भी सभलता के साथ आगे बढ़ाएगा मेरा समबास्यों से भी आग रहा है कि कोरोना टीका करण के लिए जिसकी बारी आएए वो टीके जरूर लगवाएए और ये भी याद रखें कि टीके की एक डोज नहीं दो डोज लगनी जरूरी है साथियों पूरी दुनिया में भारत में बने टीके की डिमांड हो रही है भारत में भी लाखों लोग अब तक टीका लगा चुके हैं हमें टीका भी लगवाना है और सावधानी भी जारी रखनी है अंत में फिर एक बार उन सभी साथियों को बहुत बहुत बढ़ाई जिनको भूमी का अधिकार मिला है आप सब स्वस्त रहें आप सब प्रगति करें इसी कामना के साथ आपका बहुत बहुत आभार मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धनिवाद